दोस्तों, इस वीडियो में Royal Enfield Himalayan के ऑयल चेंजिंग का कंप्लीट प्रोसेस आपको मिलेगा। सबसे पहले एल एच साइड में देखिए, यहाँ पर 21 नंबर का ये डर्निंग बोल्ट लगा हुआ होता है। सबसे पहले इसको ओपन कर लेना है। उसके बाद इसी प्लेट में दो आठ नंबर के बोल्ट लगे हुए होते हैं, उन्हें ओपन कर लेना है क्योंकि इसके पीछे जाली होती है, उसको भी क्लीन करना होता है। तो पहले जब ऑयल पूरा निकल जाएगा उसके बाद आप उसको ओपन करके वो जाली को बाहर निकालिए और क्लीन कर लेना है उसको। तो सबसे पहले यहाँ से ऑयल निकल जाने देते हैं। अभी ऑयल निकल रहा है गाड़ी का, और जब हम वो प्लेट निकाल लेते हैं तो पूरी तरीके से ऑयल भी निकल जाता है और उसके पीछे जो एक जाली होती है, फ़िल्टर जाली, उसको अच्छी तरीके से क्लीन भी कर सकते हैं। और ऑयल को निकालने के लिए यहाँ पर देखिए, जहाँ से हम ऑयल फिल करते हैं, ये कैप को खोलना है ताकि ऑयल जल्दी से बाहर हो जाएगा। अभी यहाँ पर ऑयल बाहर हो चुका है पूरा, और गाड़ी में देखिए ऑयल कितना कम है। कभी भी गाड़ी का ऑयल जो है वो टाइम के हिसाब से ही चेंज करना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने ऑयल डाल दिया तो गाड़ी को चलाते रहे, फिर चेक करने की ज़रूरत नहीं है। कंपनी ने गिलास दे रखे हैं, वहाँ पर से देखिए आपकी बाइक में ऑयल की ज़रूरत है नहीं है, क्या है। और अब दिखाते हैं वो जाली इस टाइप की होती है। ओपन कर लिया हमने टाइम बचाने के लिए, लगाते टाइम दिखाएंगे आपको। क्लीन कर लेते हैं इसको अच्छे से। आर एस साइड में आएंगे क्योंकि आर एस साइड में इसका oil filter है। यहाँ से इसको निकाल लेना है। आठ नंबर का टी पाना लगा के इसके बोल्ट ओपन करने हैं और ये ओपन हो गया। लगाते टाइम आपको दिखाएंगे, इसमें एक बोल्ट बड़ा होता है, दो छोटे बोल्ट होते हैं। पुराना वाला फ़िल्टर यहाँ से निकाल लेना है जो कि निकल चुका है। हम इसमें नया फ़िल्टर डालेंगे तो फ़िल्टर को सबसे पहले ऑयल लगा लेना है और यहाँ पर देखिए ऑयल सील होती है फ़िल्टर के अंदर, उसको अच्छे से अंदर बिठा देना है। बिठाने के बाद ये देखिए ये फ़िल्टर का प्राइस है और फ़िल्टर के साथ आपको एक ये पैकिंग मिल जाती है इसी प्राइस में, फ़िल्टर के साथ में होती है। इस तरीके से लगा लेना है इसको। लगाने के बाद ये कैप वहाँ पर लगा देनी है इंजन में हमारे। ये देखिए एक बोल्ट बड़ा है और दो छोटे हैं, इनको लगा लेना है। ऊपर दोनों छोटे लगेंगे, नीचे बड़ा वाला लगेगा। लगाने के बाद टाइट कर लेना है अच्छी तरीके से, लीकेज ना हो। आप यहाँ पर बोन ट्यूब का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन नहीं करेंगे तो भी लीकेज नहीं होगा। हमने यहाँ पर यूज नहीं किया है बोन ट्यूब का। ये वाली जाली की बात कर रहा था, जाली लगानी है। उसके बाद ये वाली प्लेट लगा देनी है। प्लेट के पीछे वरिंग रहती है एक, वो वरिंग का ध्यान रखना है। आपको दिखाएंगे कौन सी वरिंग है, ये वाली वरिंग। और इसको लगाने के बाद आठ नंबर के दोनों बोल्ट यहाँ पर लगा देने हैं। ये दो बोल्ट लगाने के बाद इक्कीस नंबर का ये वाला बोल्ट लगा देना है यहाँ पर, जो कि मैं टाइट कर लेता हूँ जल्दी से।
और ये टाइट हो चुका है। अभी इसमें ऑयल डाल देंगे। दो लीटर ऑयल जाता है इसके अंदर। ये देखिए यहाँ पर। ये जेन्युइन बेस पे चेंजिंग कर रहा हूँ मैं ऑयल की। दोनों इसके अंदर डाल देना है और कैप लगा देना है। और ये यहाँ पर लग चुका है। देखिए ये रेट है इसका, प्राइस रेट एक का। एक लीटर ऑयल का छः सौ निन्यानबे रुपया है। और अगर इसका oil oil filter genuine base पे चेंज करते हैं तो सोलह सत्रह सौ रुपये का खर्चा आ जाता है। इस कैप को अच्छे से टाइट कर देना है, बाद में पकड़ से भी टाइट कर लेना है। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए दोस्तों। जल्दी मिल रहे हैं हम हमारी दूसरी वीडियो में।